वेलकम बैक फ्रेंड्स वेलकम टो आवर एट्वी इंडियाव.com तो फ्रेंड्स आप भी हम लोग देखने जा रहे हैं सेकंड सिप्ट के जो पेपर हुए हैं सेसी जेए के जो प्री एक्जाम्स के उसके रिव्यू हैं ये और ये जो पॉस्टन होंगे फ्रेंड्स जो वाड़ी एक वोश्टन दिये गए मेरे को तो कोई एगर पॉस्टन इधर उदर होता है तो आप लोग इसको एक वर वेरिफाइब करना क्योंकि मेरे को लेट इसलिए वीडियो डालने में होता है कि मैं खुद से अपने वीडियो को पहले उसको पॉस्टन को देखता हूँ और मैं बहुत सरे जगह पर वेरिफाइब करता हूँ कि यहां वो कोश्टन आया है कि नहीं तभी मैं अपने वीडियो में उसको सामिल करता हूँ इसलिए डवल चेक करना ज़रूरी है क्योंकि आपको अंध्विस्वात में नहीं रख सकता मैं और यह बहुत ज़रूरी है क क्याärt की ब DLC के साथ के घनीकल कौशे भी है तो थोड़ा सा उसका लेवल हाई Corinth लेकिन अभी जो paper जो 2 हुए है उसमें थोड़े से जो technical question है वो थोड़े से easy है लेकिन runtime वही है जैसा उसमें था उसमें वो ऐसा ही ठाटएक है आपको पूछा गया है unit based question देखो जो भी question आपके लिवो द्वारा दिये गया है हमको मुहयाग रहाए गए हैं उसी के ये question है unit based question from costing estimation आप से पूछ रहे हैं तो हर एक का unit आपको कर ले ना है किसका किसका कौन सा unit होते हैं और meter square होगे, meter cube होगे आपको तो costing estimation जो आपका है ना आपको मैं बता है तो इस वाले में भी आपके 11 से 12 question आपके पूछे गया है costing estimation के brick में आपका percentage of almuna पूछ रहा है आपसे तो 30% के round होता है height of driver क्या पूछा है driver का eye पूछा होगा आपके इस में देख लेंगे ये भी आप लोग फिर से पूछ रहा है accurate method to find water content in lab आपको पता है accurate method fine करने का है open drying method समझ गया है उसके बाद आपका glacier soil based question एक पुछा था glacier soil based question तो पता नहीं आप लोग का कैसा question था आप लोग अहां प्रेंट्स जानते हैं वो मेरे comment करके बतावी सकते हैं तो डिटेल में दे सकते हैं मैं जो लास्ट में जो करूंगा question को पूरा को एक जगई कठा करके उसके solution लाने कुसिस करूंगा तो वह एक अच्छा विकल्फ हो का बहुत सर्व जो अभी तुरत जो 2019 में जो पेपर होने वाले हैं आपके फैबे मार्च में उसके लिए आपको फिर cover of RCC column से भी एक question पूछा गया है unit of kinematic viscosity यह बहुत जो कोस्टन में देख रहा हूं कि unit of kinematic viscosity यूज क्या जा रहा है बार बार आ रहा है तो इसका आपको पता है क्या होता है unit इसका meter square per second फोर यह जो आपका है यह code पूछ रहा था code किसके लिए concrete mixed design के लिए तो यह आपका होता है जो option यह दिया गया है इतना होता आपका फिर से उसके बाद जो second question आपको पूछा गया है centerline method best numerical numerical इन सबसे ज्यादा पूछ रहे हैं तो अब मैं बता दूँ कि जो second paper हुए है उसमें से एक ही है दो numerical पूछे गए है जातर numerical नहीं है यहाँ पर आपका जो है duty delta based हमेशा पूछ रहा है यह कुछ value दिये रहेंगे आपको पिछले बार में भी value दिये थे इतना दिये रहे थे इस बार भी साय वैलू आपके दिया गया है तो आप इससे question देख लो दोनों स में पूछा है तो आपके लिए बहुत ही important हो जाता है cost of tools is how much percent of total cost of construction इवी आपसे पूछाता है तो आपको में बता दूँ जिफ्लों costing estimation जो है आपको करकर ही जाना है ठीक है और BMC BMC होगी आपका फिर उसके बास survey जो करना है survey भी कर ले लेकिन एक चीज़ में नयाद देख होता है आपका payment payment वाला वो subject का मैं नाम भूल रहा हूँ भी और cost of tools is how much percent बता दिया what is the ratio of plastic sitting देश्टे को सुबह में भी एक आया था liquid liquid limit वाला आप कुछी इस परके से diagram बनाते हो उसको देख लेना आप लो ऐसे करके बनाते हो ना उसको पूरा आप सही दे कर लेना subscribe value भार बार आपसे पूछ रहा है dismantled value क्या होता है subscribe value क्या होता है slave value क्या होता है तो यह सब चीज़ आपको theory वाले चीज़े है वह आप अच्छे से कर लेना ठीक है हाँ फ्रेंट में जो बात बोला था और transport का बात बोला था और शिवीडियो में लेंट भीव जाता है क्योंके बहुत सारे बच्चे लिए थे नहीं है एक जीएश जीके का कोशन जो था दीपका कुमारे ये लिए टेर्टेड ये आर्चरी से गण्टेड है जो हिंद्य समस्ते हैं उनको बोलते है तिरंदा जी तिरंदा जी ठीक है पुचा था इसके वाले में डिटेल नहीं पता है, इसके disease पुचे थे, deficiency पुचे थे या इसके रसायनिक नाम पुचे थे, ये नहीं बता सकता हूं मैं, एक eye problem के question था, क्याई प्रोब्लम क्यों होता है तो विटामिन A के कमी के कारण होता है इसी तरीके से मैं सुबह में आपको बताया था कि ये सब चीजे नहीं पूछते हैं यसे B से क्या होता है बेरी बेरी आपका होता है C से क्या होता है आपका असकरभी होता है मसूरों का जो प्रोब्लम होता है B स इससे आपका क्या होता है रिकेट होता है इससे आपका क्या होता है नपून सकता होता है कमी से और के से आपका ब्लड क्लोटिंग वोला जो प्रोब्लम है वो होता है ठीक है तो आप इस तरह से इसको प्रिपेर कर लोगे बहुत नीजी होता है आसाने से कर सकते हो एसे टीक एसीट के बारे में आपसे पूछा था तो एसे टीक एसीट में क्या पूछा है इसके बारे में डिजियल नहीं पता और जहां तक देखो इसमें आपको मैं बता ज़ता हूँ इसमें बहुत सारे जो अटेम्ट लोग कर रहे हैं इसमें moderate level का है और इसमें को सब्सक्राइब और जो भी आपको 40 to 45 और वह फेक बोल रहे हैं और जो पूचिंग वाले जो बोल रहे हैं कि हमने पढ़ाया था ने किया था वैसा कुछ बिलकुल भी नहीं है वो जब को आता है तो आपको पता चल जाए किसने कौन पढ़ाया था था उनको बोल डीरितर जाए हुआ है तो ऐसा अब प्रोब्लेंग बननने के लिए ऑड़ कोडिंग के कुल ये-णिका कर यह आपका वरहे लगता होगा में कुछ दिया होगा how बनेकर देchn róż आपका ये sister denote करता है तो आपको last make और बना के दिया रहेगा एकस ऐसे गर के और आपका जेड और वाई तो इसको बारे में आपको बताना होगा कि क्या किसमे क्या relation होगा उस तरह से question आपके बन रहा है सबसे पहले चेक करते हैं उसके बाद हम लोग देखते हैं कैसा होता है कोडिंग डिकोडिंग बहुत ज्यादा पूछ रहा है और सीरीज थ्वा टफ कर रहा है question देखने में जा रहा है जो number टैप के जो number series है को आपके परसान करने है question कर रहा है और आपका sitting arrangement sitting arrangement में क्या है sitting arrangement में आपके जो पहले में थे एक में circular question पुछा था और एक आपका केवल state sitting जो होता है वह आपका पूछा था कि क्या आप ते इस बार में भी आपका केवल इस पे पूछा है sitting arrangement analogies से भी question पूछ रहा है classification से भी और अगर हम रिजनी की बात करें तो रिजनी का जो पहले जो लेवल आता था 2018 से पहले वाले जाम में 2017 से पहले उससे इनके लेवल इंक्रीज हो गया है जो बच्चा आपका 45 क्रॉस करता था वह आपको यहां पर 40 के राउंडी रा जा रहा है ठीक है तो आप लोग इसको आप लोग टाइम अच्छे से दिर रहा है इसको आप लोग 45 मिनिट्स देने का कुशिस करना आपके हो जाएंगे और 10 मिनिट्स आप आपका GS पर देने जाता मत देना बाकी आप लोग टेकनिकल में देना तो आराम से तो 70 कोशन तो करीं लोगे और देख सकते हो कितना कोशन आप लोग कर सकते हो तो इस तरीके से फ्रेंट्स यह हो गया आपका और मैं ओवरॉल पेपर के अगर बात करता हूं तो अगर आपक को negative नहीं बढ़ना है किसी तरह से आपको qualify करना है और इस पर आपको पता है वेकेंसी पहले के रूप में ज्यादा है थोड़ा तो आपको chance रखना है तो आपके chances बन जाते हैं कि आप 60 से उपर कर सकते हैं तो आप मान लो यहाँ पागर 70 तक करते हो आपका तो यह good attempt हो जाएगा तो आप समझ लो कि अगर जिन्नों ने 130 से भी उपर किया है उनके अच्छे marks आपके आ जाएंगे ठीक है उनके अच्छे आपके chances हैं अगर आपने बिना तुक्का के question किया है तो 130 के round चाये वो यूवार ही क्यों नहीं हो तो आराम से cross कर लेंगे ठीक है तो इस तरीके से फ्रेंस रिजिनिंग और आज का पेपर के जो पुरा जो समरी था वो यही था मैं वीडियो के बाद में आपको जो कल जो या पर तो जो पेपर खतम ह हो जाएगा इसने पूरा में डिटेल जो कि आपके लिए अगले जो 2019 का जो पेपर है उसके लिए बहुत ही आपका अच्छा एक प्रेट्पॉर्म मिल जागा जो नहीं बच्चे होन के लिए भी तो थांक्स प्रेंस थांक्स पर वाचिंग में वीडियो वीडियो को लाइक जिरू कर दें और अधी अगरिए और अभी आपके जो लिए निक आपको मिल जाएंगे थैंक्स फ्रेंस थैंक्स फॉर्टी वाचिंग में वीडियो